मुख्यमंत्री जी हर बार ये कहते हैं कि अपोजिशन को कोई भी सब्जेक्ट पे बात करना है तो हम उनको पूरा समय देंगे, लेकिन आप जैसो बुलेटिन में बोलते हैं कि सिर्फ 1 मिनट बीजेपी, 1 मिनट में हम क्या बात करेंगे अध्यक्षा?
अब क्या करेंगे, अब ये करना है
अपोजिशन की आवाज को दबाने का इस प्रकार से प्रयत्न करेंगे तो क्या हम बात करेंगे अध्यक्षा?
भाई,
अपोजिशन को बात करने देना चाहिए अध्यक्षा, नेशनल पार्टी अध्यक्षा, और सिर्फ एक मिनट में हम क्या बात करें अध्यक्षा?
बात किए। अरे अब मौका बात करें, आप बात करिए, बात
मैं आपसे पूछना चाहता हूं अध्यक्षा, समस्या तो बहुत है, ये Coronavirus के कारण कई लोग मर चुके हैं, लेकिन सरकार द्वारा जितना कार्य होना था वो कार्य हुआ और निरंतर अध्यक्षा जहां जहां पर प्रॉब्लम आ रहा था हमारे से संपर्क में हेल्थ मिनिस्टर जी थे, कहीं पर भी प्रॉब्लम आ रहा तो रिस्पांस दे रहे थे, लेकिन उन्होंने जितना करना था वो करे। लेकिन आज कई ऐसे हॉस्पिटल्स है अध्यक्षा जहां पर जैसे अपोजिशन ने भी कहा है कि डॉक्टर्स की कमी है, नर्सों की कमी है, ये बिल्कुल सत्य है अध्यक्षा, स्टाफ कम है, उसको फिलअप करने की आवश्यकता है। आज Telangana सरकार की जिम्मेवारी बनती है कि Telangana की जनता की जान बचाए, लेकिन ये Coronavirus के कारण अध्यक्षा किस प्रकार से प्राइवेट हॉस्पिटलों में जनता को लूटा गया, इंसान मरने के बाद में भी लाख रुपए बंदो, 2 लाख बंदो, 3 लाख बंदो, 4 लाख बंदो, तभी तुम्हें बॉडी मिलेगी। इस प्रकार से Telangana में, हमारे Telangana में जनता को लूटा गया अध्यक्षा। क्या एक भी प्राइवेट हॉस्पिटल के ऊपर क्या कोई कार्रवाई हुई अध्यक्षा? साथ ही साथ अध्यक्षा आज सरकार कह रही है कि हमने बहुत अच्छा कार्य किया है और सेंटर से कोई सहयोग नहीं है। ठीक है, कम से कम कितना सहयोग मिला वो तो बताइए। वो नहीं बताएंगे, लेकिन सहयोग नहीं मिला ये तो बिल्कुल बताएंगे, चलेगा, वो तो पॉलिटिक्स है। लेकिन अध्यक्षा, जिसे अपोजिशन भी कहा है कि इस Coronavirus के कारण डॉक्टर्स हो, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अधिकारीगण हो या सिपाही हो, जितने भी लोग जो पुलिस के अधिकारी हो, वाटर वर्क्स के अधिकारी, ऐसे कई डिपार्टमेंट लोगों ने भी बहुत ही अच्छी सेवा की है अध्यक्षा। उनको धन्यवाद कहने की जिम्मेवारी भी हम सबकी बनती है अध्यक्षा। और मैं मेरी पार्टी की ओर से सबको, जितने भी लोग इस Coronavirus के कारण जिन जिन लोगों ने सहयोग किया है, जो सेवा की है, उन सबको मैं हृदय से धन्यवाद प्रकट करता हूं अध्यक्षा। लेकिन आपसे निवेदन है अध्यक्षा कि समय सबको बराबर मिलना चाहिए, क्योंकि बात करने का अधिकार सबको है। और आप सिर्फ एक विधायक है और हम सिर्फ 1 मिनट देंगे तो मैं और मुख्यमंत्री जी भी उपस्थित है, एक मिनट में क्या बात कर सकते हैं अध्यक्षा, बताइए क्या बात कर सकते हैं अध्यक्षा?
अब बात करें ना, आप बात कर नहीं, आप बात कर रहे हैं ना, आप 3 मिनट हो गए, नहीं अभी 3 मिनट हो गए आपका।
अध्यक्षा आज आपके माध्यम से मैं मुख्यमंत्री से निवेदन करना चाहता हूं कि मुख्यमंत्री जी द्वारा, मुख्यमंत्री जी बनने के बाद में Telangana में कुछ बहुत अच्छे परिवर्तन आए हैं, बहुत अच्छे परिवर्तन, और अभी भी उन्होंने कुछ डिसीजन लिया है, उसका मैं भी समर्थन करता हूं। करप्शन कम होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हेल्थ के प्रति भी मुख्यमंत्री जी थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। जिन जिन लोगों के कारण हमारे Telangana की जनता को आज प्रॉब्लम आया है, उनके ऊपर भी एक्शन होना बहुत जरूरी है अध्यक्षा। और जितने भी जो गवर्नमेंट हमारे हॉस्पिटल्स है, मॉडल हॉस्पिटल का एक सपना था मुख्यमंत्री जी का, वो बनना चाहिए। जैसे मेरी विधानसभा में एक उस्मानिया हॉस्पिटल है, ठीक है, कई लोगों ने उसको नहीं तोड़ना है ऐसे वो समय पर भी कुछ स्टेटमेंट दिए थे, लेकिन आज उस विधानसभा का मैं विधायक होने के कारण यह कहना चाहता हूं कि आप इमीडिएट वो उस्मानिया हॉस्पिटल जो पुराना हॉस्पिटल है उसको तोड़कर नया हॉस्पिटल बनाइए, ये मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं। और आज Coronavirus खत्म नहीं हुआ अध्यक्षा, बिल्कुल खत्म नहीं है, और ज्यादा की संख्या में बढ़ते जा रहा है। किस कारण बढ़ा उस पर भी मैं जाना नहीं चाहूंगा, लेकिन जो हो गया सो हो गया। लेकिन अब हम हमारी Telangana की जनता को किस प्रकार से बचा सकते हैं उसके ऊपर हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। जितने हो सकते उतने हमें आइसोलेशन सेंटर हो, अभी तो अच्छा परीक्षण भी कुछ बसेस लगाकर भी किया जा रहा है और 2-3 क्षेत्र में मैं भी इनाग्रेशन किया और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी है। लोग आने और जाने वाले भी रुक कर वहां पर परीक्षण करवा रहे और इमीडिएट उनको रिजल्ट भी मिल रहा है अध्यक्षा। बहुत अच्छा भी कार्य हो रहा है, लेकिन जहां जहां पर जो कमियां हैं अगर उसको भी हम फिलअप करेंगे तो और भी ठीक रहेगा अध्यक्षा। धन्यवाद।
గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు.